तो bihar में बीजेपी की एक बार फिर से किरकिरी हो गई है। कब तक झूठ के सहारे राजनीति करती रहेगी भारतीय जनता पार्टी? क्योंकि सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से। ये एक फिल्मी शायरी है, आपने सुनी भी होगी और बार बार आप इसका इस्तेमाल भी करते होंगे कि सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से। पिछले दिनों bihar में भारतीय जनता पार्टी ने bihar की सरकार के खिलाफ राजभवन मार्च का आयोजन किया और इस राजभवन मार्च में लाठीचार्ज की घटना हुई और लाठीचार्ज के दौरान कथित तौर पर बीजेपी के कार्यकर्ता जो जहानाबाद से आते थे, विजय कुमार सिंह, उनकी मृत्यु हो गई। हालांकि उस वक्त ही पटना के जिला प्रशासन ने इस बात को बताया था कि लाठीचार्ज में इनकी मृत्यु नहीं हुई। कई मीडिया चैनल्स, कई इस देश के जो गोदी मीडिया के पत्रकार हैं, वो लगातार दिखाने लगे लाठीचार्ज हुआ। फर्जी खबरें, एडिटेड वो तस्वीरें दिखाई जाने लगी कि बीजेपी के उस कार्यकर्ता के शरीर पर खून के छींटे हैं, लेकिन ये सारी खबरें, तस्वीरें झूठी थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आता और पोस्टमार्टम रिपोर्ट साफ तौर पर कहता है कि बीजेपी के इस कार्यकर्ता विजय सिंह की मौत लाठीचार्ज से नहीं बल्कि हार्ट अटैक से हुई है। अब देखिए, हम आपको बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर सवाल उठाती, जिला प्रशासन को पहले से इस बात का शक था, लिहाजा पोस्टमार्टम के बाद भी हिस्टोपैथोलॉजिकल जांच कराई गई ताकि मौत के सटीक कारणों का पता लग सके। और बीजेपी क्या, कोई भी मीडिया हाउस पत्रकार चाहे तो इस रिपोर्ट को ले सकता है, जांच कर सकता है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने पहले तो झूठ बोला कि लाठीचार्ज की वजह से मृत्यु हुई, लाठीचार्ज की वजह से मृत्यु की कोई वजह सामने नहीं थी। और उसके बाद भी देखिए अब बीजेपी क्या कर रही है। बीजेपी के नेता बयान बहादुर नेता, बयान देने में तेज नेता सुशील कुमार मोदी, जिनको कई लोग bihar का सबसे बेरोजगार बीजेपी नेता बताते हैं, सुशील कुमार मोदी मैदान में उतरते हैं और इस जांच रिपोर्ट पर, पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर सवाल खड़े कर देते हैं और कहते हैं कि हिम्मत है, हिम्मत है तो bihar की सरकार इस मौत की जांच सीबीआई से कराए। अब देखिए, सीबीआई से जांच कराने की बात कर रहे हैं, कितनी बड़ी घटना है। और सीबीआई क्या खाली बैठी हुई है सुशील मोदी की तरह कि सीबीआई से जांच होगी? अब सुशील मोदी तो कह के निकल लिए, कहने में तो पैसे लगते नहीं, कहने से, बोलने से, बयान देने में तो कोई बिल नहीं उठता, भाषण दे के चल दिए। अब bihar बीजेपी के अध्यक्ष सम्राट चौधरी की बात कर लीजिए। सम्राट चौधरी कह रहे हैं कि प्रशासन लीपा पोती कर रहा है, हाई कोर्ट के सिटिंग जज से जांच होनी चाहिए।
अब सुशील कुमार मोदी बीजेपी के नेता, इनको सीबीआई से जांच करानी है और सम्राट चौधरी को जांच करानी है हाई कोर्ट के सिटिंग जज से। अब भाई केंद्र में इनकी सरकार है, बड़े ताकतवर हैं, प्रधानमंत्री इनके, गृह मंत्री इनके, जांच एजेंसियां इनकी, जांच करा ले। किसने मना किया है जांच कराने से? लेकिन कब तक इस तरीके से झूठ का माहौल बनाकर लगातार ये राजनीति करते रहेंगे? झूठ का पर्दाफाश हो गया, पोल खुल गई। बिहार में पिछले दस दिनों से जब से लाठीचार्ज हुआ है तब से माहौल बनाया जाने लगा। शहीद, कई नेता तो विजय सिंह को शहीद कहने लगे, शहीद कहने लगे, मौत पर सियासत शुरू हो गई। हालांकि इस बात का अंदाजा सबको था कि भारतीय जनता पार्टी इस पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर सवाल उठाएगी। अब सम्राट चौधरी की एक और मांग देख लीजिए, वो कह रहे हैं कि पोस्टमार्टम का उनको वीडियो चाहिए। आपने देखा है कभी किसी का पोस्टमार्टम का वीडियो? ये साधारण सी बात है। कई लोगों की मृत्यु हमारे आपके आसपास के लोगों की हुई होगी, अप्राकृतिक मृत्यु, और ऐसी मृत्यु के बाद जरूर पोस्टमार्टम की पोस्टमार्टम हुआ होगा लाश का। लेकिन क्या आपने किसी के पोस्टमार्टम का वीडियो देखा है? पोस्टमार्टम की जांच रिपोर्ट होती है, वीडियो हमने तो कहीं नहीं देखा। हो सकता है भारतीय जनता पार्टी के लोगों को कहीं विशेष तौर पर पोस्टमार्टम का वीडियो देखने को मिला होगा। तो खैर ये बात नेताओं के बयानों की है, लेकिन पटना में जो हुआ, किसी की भी मृत्यु दुर्भाग्यपूर्ण और दुखद है। मृत्यु दुखद हुई चाहे जिस वजह से हुई, लेकिन साफ तौर पर पटना जिला प्रशासन स्वास्थ्य विभाग ने रिपोर्ट जारी कर दिया है, मौत लाठीचार्ज से नहीं हुई थी, हार्ट अटैक से हुई थी। और यही सच भी है, जो जांच रिपोर्ट है वही सच है। बीजेपी का काम है सवाल उठाना, वो सवाल उठाती रहेगी लगातार, लेकिन झूठ की बुनियाद पर राजनीति कब तक होगी ये देखना समझना बड़ा दिलचस्प होगा। एक दिन तो इसका अंत ज़रूर होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर करिएगा, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। धन्यवाद।